हर साल तकरीबन 15 से 20 लाख लोग बैंक के एग्जाम को फिल करते हैं, बैंक का फॉर्म फिल करते हैं। वैकेंसी बहुत कम होती है, आप सभी जानते हो। तो बहुत सारे लोग आईबीपीएस के इस माया जाल में फंस जाते हैं, जिनको छोटी-छोटी बारीकियां नहीं पता, जिनको साइकोलॉजी का कितना बड़ा रोल है एग्जाम पास कराने में ये नहीं पता। तो आइए आज के सेशन में मैं आपको लेकर चलता हूं जहां पर हर एक छोटे से छोटा शब्द आपके दिल तक पहुंचेगा और शायद 15-20 लाख लोगों के कंपटीशन से आप केवल 1.5 से 2 लाख वाले डिजर्विंग बच्चों के कंपटीशन में पहुंच जाएं। तो अगर आप भी चाहते हैं उन 1.5 से 2 लाख बच्चों का हिस्सा बनना जिनके एग्जाम में प्री निकलते हैं, फिर 15 से 20 हज़ार लोग वो जिनके पूरे साल में मेंस निकलते हैं, तो जॉब मिलती है। तो आइए ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बनाई गई है। दोस्तों pre mains, pre mains, pre mains, आपने देखा अभी ये एक तरीके से एग्जाम की बारिश चल रही है। एक प्री खत्म होता नहीं कि दूसरा लग जाता है, दूसरा प्री खत्म होता नहीं कि तीसरा लग जाता है, सेम एक मेंस खत्म होता नहीं कि दूसरा लग जाएगा। ये कोई नई बात नहीं है, इस बार आपने, आपने देखा भी होगा। ये मैंने लिखा है कहीं इस वजह से तो आपका एग्जाम नहीं रुक रहा, इस वाले माया जाल की वजह से। दूसरा क्या है टू रेशो वन अप्रोच, ये प्री और मेंस पे कैसे लागू होगी, क्या हर बच्चे पर सेम लेवल का टू रेशो वन लागू होगा? पॉइंट नंबर 3, सेगमेंट ए और सेगमेंट बी कैसे करेगा मेंस में आपकी मदद कि आपका एग्जाम मेंस वाला निकल जाए। तो वन बाय वन हर पहलू पर बात करेंगे। अगर आपने RRB PO और आरआरबी क्लर्क दे दिया है, आईबीपीएस पीओ, आईबीपीएस क्लर्क बाकी है, या फिर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और बैंक की तैयारी करना चाहते हैं, या फिर आप पिछले 1-2 साल से तैयारी कर रहे हैं, कभी प्री निकलता है कभी मेंस निकलता, आप सब के लिए कुछ ना कुछ इसमें जरूर मिलेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं वन बाय वन। पहले सवाल का जवाब मैं देता हूं, कहीं आप इस वजह से तो फेल नहीं हो रहे। देखिए जरा ध्यान से, RRB PO 5 और 6 अगस्त को देकर आए, जैसे ही देकर आए अगले हफ्ते आरआरबी क्लर्क लगा हुआ है, आरआरबी प्री देकर आए आरआरबी क्लर्क लग गया, आरआरबी क्लर्क देकर आओगे 19 अगस्त को, 26 अगस्त को आरआरबी आईबीपीएस क्लर्क लग जाएगा। आईबीपीएस क्लर्क देकर आओगे तो RRB po mains आपकी राह देख रहे हैं 10 सितंबर को। RRB po mains देकर आओगे तो आपकी राह देख रहा है RRB clerk mains 16 तारीख को। RRB clerk mains के जंजाल से बचे तो लगा हुआ है आईबीपीएस पीओ प्री 23 सितंबर को, 30 सितंबर को। और आईबीपीएस पीओ प्री में पास होंगे कि नहीं वो तो बाद की बात है, मेंस की तैयारी करे कि नहीं करे उससे पहले आईबीपीएस क्लर्क मेंस लगा हुआ है 10 अक्टूबर को।
अगर आप ध्यान से देखें तो जाल नहीं तो क्या है। सर मेरा एग्जाम का रिजल्ट तो अभी आया नहीं है RRB PO का, और एग्जाम में अटेम्प्ट भी 50-55 के आसपास हुए हैं, 60 तो 60 भी नहीं हुए। सर RRB PO में तो 65, 66, 67, 68, 70 तक भी पहुंच गए। तो अभी इसी दुविधा में फंसे हुए हैं कि क्लर्क पढ़ूं प्री लेवल वाला, कहीं वो खराब ना हो जाए, या फिर मेंस पढ़ूं, कभी पता लग गया मैं पास हो गया और मैं मेंस की तैयारी कर भी नहीं रहा था, मैं तो फिर कैसे मेंस निकलेगा। क्या आप भी इस समय इस सवाल से जूझ रहे हैं? तो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, यस सर मैं भी इस सवाल का जवाब जानना चाहता हूं। दोस्तों तो सबसे पहले जब आप इस जाल से जूझ रहे होंगे, पता लगेगा आपको एसबीआई भी कभी भी टपक गया और सारी स्ट्रेटजी फिर आपकी बदल गई। तो मेरा कहना है, मैं आपके लिए यह मदद करना चाहता हूं कि आप में से कौन सा बच्चा इस जाल की काट क्या है। सर हमें समझ में नहीं आ रहा, प्री की तैयारी करूं मेंस की करूं, कितनी प्री की करूं कितनी मेंस की करूं। हाँ मेरा RRB PO जरूर हो गया, मेरे इतने अटेम्प्ट थे मुझे पता है। Sir I RRB clerk mains clerk भी हो गया, आरआरबी क्लर्क RRB PO प्री हो गया, उसमें मेरे को पता है मेरे कितने अटेम्प्ट थे। आरआरबी क्लर्क प्री भी हो गया, मुझे उसमें भी पता है मेरे कितने अटेम्प्ट थे। तो आपके लिए क्वेश्चन नंबर टू में दे रहा हूं क्योंकि ये इससे ही लिंक है। क्या है टू रेशो वन अप्रोच जो आपकी मदद करेगी इस जाल से निकलने में, आपके एग्जाम क्रैक कराने में। आइए जरा देखते हैं। देखिए मेंस और प्री किसको, ये है टाइमिंग कि आप जितने भी घंटे पढ़ते हो, ऐसा नहीं कि आप डबल पढ़ना शुरू कर दोगे, पांच गुना पढ़ना शुरू कर दोगे, घंटे तो चौबीस ही है ना एक दिन में। आप जितने भी घंटे पढ़ रहे थे, आपने दिन दिन रात लगा के मेहनत करी होगी, ऑब्वियस सी बात है, तो अब काम अब काम कम नहीं करना और बढ़ाना ही है। तो आप जितने भी टाइम पढ़ते थे आपको डबल टाइम मेंस में देना है और उसका आधा टाइम प्री में देना है। मतलब कि अगर आप छह घंटे पढ़ते थे तो आपको चार घंटे मेंस में देने हैं और दो प्री में देने हैं। क्या ये कहना चाह रहे हो? तो मेरा आंसर है नहीं। तो फिर क्या कहना चाह रहे हो? बहुत ध्यान से देखिएगा। आप छह घंटे देते तो चार मेंस और दो प्री, या फिर दो मेंस और चार प्री। इसका लॉजिक क्या है वो समझना पड़ेगा। सर पर मैं तो पढ़ता हूं बारह घंटे, तो मुझे क्या करना है? अगर आप बारह घंटे पढ़ते हैं या नौ घंटे पढ़ते हैं, मैं एग्जाम्पल बारह घंटे का लेता हूं क्योंकि अभी तो सारे दिन अगर आप फ्री हैं तो पढ़ भी सकते हैं, क्योंकि एक डेढ़ महीना ही है आपके पास मेहनत करने का। तो आठ घंटे मेंस पढ़े सर और चार घंटे प्री, टू रेशो वन तो यही हुआ।
या फिर चा-, आ, 4 घंटे मेंस और 8 घंटे प्री। तो कहना क्या चाह रहे हो? पहले तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आपको ये समझ में आया कि ये टू रेशो वन का लॉजिक क्या है, कि आप जितने भी घंटे पढ़ते थे उसी के अकॉर्डिंग आप अपना टाइम डिस्ट्रीब्यूट कर लीजिएगा, क्योंकि अपनी क्षमता से बहुत ज़्यादा अलग नहीं पढ़ सकते, क्योंकि आपने जितनी मेहनत करनी होगी प्री में भी तो करी होगी ना, पूरी जी जान लगाई होगी, वरना तो आप डिजर्विंग ही नहीं है। सच्चाई तो यही है। अब ऐसा नहीं कि आप 8 घंटे पढ़ने पढ़ते थे तो आप 19 घंटे पढ़ने लग जाओगे, 8 का 9 10 11 12 हो सकता है, 18 19 नहीं हो पाएगा। सही बात है, क-, सड़ा-, सच्चाई थोड़ी कड़वी हो सकती है दोस्तों, ठीक है। अगर 9 घंटे पढ़ते थे तो 6 घंटे और 3 घंटे वाला हो गया। चलिए अब यहां पर बात करते हैं कि किसको 4 घंटे पढ़ना है, किसको 2, किसको 2, किसको 4, या किसको मेंस ज्यादा और, और प्री कम। तो आरआरबी सबसे पहले ये समझना पड़ेगा, ये जो ट्रैप था हमारा, सारे एग्जाम के नाम डिफरेंट है तो हमें लगता है कि यार सिलेबस भी डिफरेंट होगा, तो नहीं दोस्त, सबका सिलेबस सेम ही है। जब सबका सिलेबस सेम है तो सबके कॉन्सेप्ट सेम हुए। कॉन्सेप्ट आप किसी भी टीचर से पढ़ते हो, रीजनिंग भी कहीं से भी पढ़ते हो, मैथ्स कहीं से पढ़ते हो, इंग्लिश कहीं से पढ़ते हो, जीए कहीं से पढ़ते हो, ठीक है, कहीं से भी आप पढ़ते हो, कॉन्सेप्ट तो सब ही सिखाते हैं और कॉन्सेप्ट ऑलमोस्ट कॉन्सेप्ट सब सेम होते हैं। मतलब कॉन्सेप्ट हर एक एग्जाम निकालने के लिए सेम ही पढ़ना पड़ेगा। रीजनिंग का सिलेबस चाहे आरआरबी का एग्जाम दो, RRB PO, RRB clerk, IBPS PO, IBPS clerk, SBI PO, SBI clerk, all are same, syllabus same है। लेवल ऊपर नीचे चलेगा, क्लर्क का लेवल कम होगा, पीओ का ज्यादा होगा, प्री का लेवल कम होगा, मेंस का लेवल ज्यादा होगा, ये सभी आप जानते हैं। तो फिर मानते क्यों नहीं है मेरे दोस्त? तो आपको टू रेशो वन किसको देना है किसको नहीं, वो मैं आपको समझा देता हूं यहां पर थोड़ा सा कि आप समझ जाएं। अगर आप RRB PO प्री में अपने अटेम्प्ट जेन्युइन वाले बताइए जो आपको उम्मीद है कि सर इतने मेरे नंबर तो आ ही जाने हैं, मैं अटेम्प्ट की नहीं मार्क्स की बात कर रहा हूं। अटेम्प्ट तो आप 70 कर लो, 20 गलत कर लोगे तो फायदा क्या है, अटेम्प्ट की नहीं बात कर रहा मैं। अगर आपको लगता है RRB PO प्री में आपके 50 नंबर आ सकते हैं, चलो 50 छोड़िए, 48 भी, 48, अगर आपको लगता है 48 टू 50 मार्क्स आपके आ सकते हैं या इससे ज्यादा आपको लगता है, आपने पूरी शिद्दत से मेहनत करके पेपर दिया था। देखो फिर से, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, पहला तो है कि आपने पूरी मेहनत से पेपर दिया हो, पूरी जी जान लगा के जितनी आपके अंदर क्षमता थी वो सारी लगा दी हो, और फिर आप ये पेपर देकर आए हो ये वाला। अब 50 से ऊपर जितने भी हैं तो आपके लिए ही बनी है ये टू रेशो वन अप्रोच। तो आपको मेंस में डबल टाइम देना है और प्री में आधा।
अगर आप इससे कम करके आए हैं प्री लेवल में, मतलब आप 40, 42, 45 और आप भगवान के भरोसे करके आए हैं, तो आप अभी इस पर टू इस टू वन नहीं जाएंगे, आप जाएंगे वन रेशियो टू, मतलब आप मेंस में आधा समय देंगे और प्री में डबल। मतलब आपके भी चांस अगर आपको लग रहे हैं कि मैं एग्जाम निकाल दूंगा, मतलब आपको फेथ है अपने ऊपर, आरआरबी क्लर्क में, भाई पीओ में नहीं बन रहा, आरआरबी क्लर्क की बात कर लेते हैं। आरआरबी क्लर्क, आरआरबी क्लर्क में जितने भी बच्चों को लगता है कि उनके मार्क्स, देखो शिफ्ट बहुत सारी हैं, बहुत सारे फैक्टर होंगे, अगर आपको लगता है आपके मार्क्स 63 से ज्यादा हैं, 63 से ज्यादा मार्क्स की बात कर रहा हूं, तो आप रेस में है। देखो वैसे तो 75 पर भी कोई गारंटी नहीं ले सकता आरआरबी क्लर्क में, सच्चाई तो यही है, लेकिन आपने मेहनत से 63 से प्लस है, क्योंकि इस बार पेपर थोड़े से अच्छे हैं पिछली बार से काफी, तो आप रेस में हैं और आप मेंस की तैयारी कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि प्री को छोड़ देंगे भाई साहब, क्योंकि राह देख रहा है आईबीपीएस क्लर्क प्री आपका 26 तारीख को, तो छोड़ नहीं सकते हैं। 6 घंटे पढ़ते थे तो 2 घंटे प्री पढ़िए, 4 घंटे मेंस पढ़िए। अगर 9 घंटे पढ़ते थे तो 6 घंटे मेंस पढ़िए, 3 घंटे प्री पढ़िए। 12 घंटे पढ़ सकते हैं और पढ़ते हैं तो 8 घंटे और 4 घंटे, सही है। अगर आपके दोनों ही पेपर बेकार हुए हैं दोस्तों, आरआरबी क्लर्क भी और Rrb PO भी, लेकिन फिर से मैं बोलता हूं आपको लगता है बेकार हो गए, हर बार बच्चा, देखो आपको ये बात कोई नहीं बताएगा, हर बार बच्चा घूम फिर के जीरो पे ही पहुंच जाता है, ऐसे ऐसे round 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 round, वापस जीरो से शुरू नहीं करना होता, वरना जिंदगी में कभी एग्जाम नहीं निकलेगा। शर्त लगा लो, शर्त लगा लो, अब कभी एग्जाम नहीं निकलने वाला अगले 3-4 साल भी। ऐसा नहीं होता। देखो आपने पढ़ाई करी है, पेपर अच्छा नहीं गया आरआरबी क्लर्क का भी, Rrb PO का भी, लेकिन कॉन्सेप्ट तो सारे पढ़े थे ना, किसी भी से भी पढ़े, मेहनत तो प्रॉपर करी थी ना, सारा सिलेबस ऑलरेडी पता है ना, तो क्या मैं फिर जीरो पे चला जाऊं? नहीं, मैं क्यों जीरो पे जाऊं, मैं भी तो डिजर्व करता हूं। मैं आज पहली बार एग्जाम देने आया होता, मेरे को पता ही नहीं है सिलेबस, मैंने नहीं पढ़ा कॉन्सेप्ट, तब तो मैं पहले पर ही पढ़ूंगा, तब तो जीरो से शुरुआत करूंगा, फाउंडेशन सीखूंगा। लेकिन अगर मैंने तैयारी करी है, यह बात आपको कोई नहीं बोलेगा दोस्तों, अगर आपने कॉन्सेप्ट सीखे, इसके रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश सबके कॉन्सेप्ट सीख लिए और दोनों पेपर खराब हुए क्योंकि लैक ऑफ स्पीड, तो इसका मतलब आप जीरो नहीं है, यू आर नॉट शून्य, आप शून्य पे नहीं है, आप ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं। आप शून्य पे तब पहुंचेंगे अगर आपने आज जीरो से शुरू कर दिया, अपने आप को जीरो मानकर। आपने तैयारी पूरी करी, स्पीड की फर्क पड़ रहा है तो बढ़ाते हैं ना स्पीड। आप प्री में डबल टाइम लगाओ, आप प्री में डबल टाइम लगाओ, छह घंटे देते थे, चार घंटे प्री को दो, दो घंटे मेंस को दो, लेकिन दो रीजन बच्चे आपने बोला कि मैं कॉन्सेप्ट पूरे आते हैं सर मुझे, मेरी स्पीड नहीं है, तो स्पीड और बढ़ा लेंगे ना, लेकिन अगर हम छोड़ देंगे मेंस को पढ़ना तो हमारा अगली बार प्री निकल जाएगा, मेंस नहीं निकलने वाला। मैंने दिखाया था ना जाल, ये रहा जाल, जैसे ही प्री खत्म होगा मेंस सामने आपकी राह देख रहा है। आपको लगता है आरआरबी का मेंस नहीं निकलेगा और आईबीपीएस पीओ मेंस निकाल दोगे? बिल्कुल नहीं निकलेगा ऐसे तो। आप मेरी बात समझ पा रहे हो? आईबीपीएस पीओ इन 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 से बहुत ऊपर लेवल आएगा। आईबी आरआरबी क्लर्क और आईबीपीएस पीओ के लेवल में जमीन आसमान का फर्क आएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों कि अगर आप स्टार्ट ले चुके हो, आपका कॉन्सेप्ट पर आपकी पकड़ हो गई है, स्पीड की प्रॉब्लम है, तो आप बिल्कुल यही वाली स्ट्रेटजी आओ। लेकिन अगर आप बिल्कुल नहीं हो, बिल्कुल नहीं, और आपको लगता है नहीं यार, चाहे मैथ्स हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे रीजनिंग हो, सब में कमी है, तो फिर आपको कंप्लीट टाइम देना पड़ेगा भैया फाउंडेशन को, अपनी पकड़ मजबूत करनी पड़ेगी। और दोस्तों सच्चाई थोड़ी कड़वी होती है, लेकिन मैं ऑनेस्टी से बात करता हूं, आप फिर अभी केवल और केवल आईबीपीएस पीओ के लिए जाएं, पहले प्री ढंग से पढ़ें फिर मेंस ढंग से पढ़ें, क्योंकि यहां पर आपकी जो मेहनत होगी वो रंग कहां लाएगी, एसबीआई पीओ और एसबीआई क्लर्क में। ये सच्चाई है, थोड़ी कड़वी है लेकिन सच्चाई है। अगर आपको बिल्कुल लगता है कि नहीं मैथ्स में भी बहुत कुछ नहीं आता, रीजनिंग में भी प्री लेवल का ही बहुत कुछ नहीं आता, इंग्लिश में भी नहीं आता, तो फिर आपके लिए आईबीपीएस क्लर्क भी नहीं बना, क्योंकि वो तो सिर पर ही खड़ा हुआ है। तो आपको आईबीपीएस पीओ का फाउंडेशन लगाना चाहिए, आईबीपीएस पीओ के लिए एग्जाम के लिए फाइट करनी चाहिए, उसका बेनिफिट आपको एसबीआई पीओ एसबीआई क्लर्क में जरूर मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तब ये अप्रोच आप वहां जाके लगाइएगा, ठीक है दोस्तों, तब ये अप्रोच आप वहां जाके लगाइएगा। आगे बढ़ता हूं, अब चलते हैं दोस्तों अब हम तीसरे वाले सेगमेंट पर कि सर चलो ठीक है, हमने मेंस में भी डबल टाइम दे दिया, लेकिन मेंस निकलेगा कैसे? Rrb PO में तो टाइम ही मैनेजमेंट नहीं हो रहा मुझसे, आरआरबी क्लर्क में तो टाइम ही मैनेज नहीं कर पा रहा मैं। तो जितने भी बच्चे इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं कि टाइम मैनेज नहीं हो रहा है, Rrb PO का टाइम मैनेज नहीं हो रहा, आरआरबी क्लर्क का टाइम मैनेज नहीं हो रहा। वैसे मैं आपको बता दूं, रात के एक बज के बीस मिनट हो रहे हैं जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं, मतलब अब एक बीस हो रहे हैं, एक दो तीन पे स्टार्ट किया होगा, दो घंटे के आसपास मैंने इसको बनाने में लगाए। मकसद केवल यही है दोस्तों, मेरा इंटेंशन कि जो मेरे साथ बच्चा जुड़ा हुआ है उसके लिए जी जान लगा दे यार, जी जान लगा दे। बच्चे ने बहुत मेहनत की है एग्जाम के लिए, अब वो पीछे ना रह जाए कुछ भी लापरवाही से। तो अपनी तरफ से जो भी हो सकता है मैं हमेशा कुछ ना कुछ बेस्ट देने की कोशिश करता हूँ जितना मुझसे हो सकता है, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं। सर ये सेगमेंट ए सेगमेंट बी है क्या है, ये कैसे करेगा आरआरबी के एग्जाम पास कराने में? मत आइए इस पर बात कर लेते हैं। देखिए आरआरबी में दोस्तों आपके आते हैं ये पांच सब्जेक्ट, ये।
हमें हार्ड हिटिंग करनी है। हार्ड हिटिंग कैसे करेंगे जरा बात करते हैं। आपका 10 को RRB PO, 16 को RRB clerk mains. Reasoning आएगी दोस्तों 40 number, sorry 40 question, same quant, same GA, same computer, same English Hindi. ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन, और ये मार्क्स है। रीजनिंग 50 नंबर, क्वांट 50 number, GA, computer, Hindi, English, computer 20 number, GA और इंग्लिश या हिंदी में से जो भी आप ऑप्ट करेंगे कोई भी एक, वो 40 नंबर। अब ये सेगमेंट ए और सेगमेंट बी क्या है दोस्तों, वो समझना पड़ेगा हमें। आपकी प्रॉब्लम है सर टाइमिंग कैसे मैनेज करें, कट ऑफ कितनी जा सकती है, पहले क्या अटेम्प्ट करें, लास्ट में क्या अटेम्प्ट करें, ये आपकी प्रॉब्लम है। देखो जो सबसे आसान लगे, सबसे आसान और इजीली कवर हो जाए, सिंपल रूल रखो लाइफ में, जो आपको एग्जाम में सॉल्व करते हुए सबसे आसान लगे, जिसके क्वेश्चन सबसे जल्दी सॉल्व हो पाए, चाहे कम हो पाए चाहे ज़्यादा हो पाए, लेकिन जल्दी हो पाए, वो सबसे पहले कीजिए, जिससे कि आपका, आपके पास एडवांटेज रहे, एडवांटेज। तो आपका सेगमेंट ए में बांटे हैं दोस्तों मैंने तीन, तीन सब्जेक्ट सेगमेंट ए में बांटे हैं मैंने तीन, जीए, कंप्यूटर और इंग्लिश। तो ये है आपका सेगमेंट ए, जीए, कंप्यूटर और इंग्लिश। इनमें से आप किसको पहले समय देते हैं, किसको बाद में, इंग्लिश या हिंदी जो भी है, क्योंकि ये आप जल्दी जल्दी कर लोगे, बहुत जल्दी जल्दी। ये हार्ड हिटिंग मैंने कहा है, बिल्कुल हार्ड हिटिंग करनी है, जाते ही एग्जाम पर टूट पड़ना है। क्यों टूट पड़ना है? ये पहला एग्जाम है जहां फ्लेक्सिबल है, एग्जाम फ्लेक्सिबल हो, कह रहा है जैसे मर्जी वैसे टाइम मैनेज कर लो, और इसमें भी अगर आप खुल के नहीं खेलोगे तो कब खेलोगे। सेगमेंट बी में मैंने दो रखे हैं, रीजनिंग और क्वांट, क्योंकि इनको करने में आपका टाइम भी लगेगा, रीजनिंग और क्वांट। हम कोशिश क्या करेंगे दोस्तों, RRB PO की बात करता हूं, देखो RRB clerk mains की तो मैं बात करूं तो कुछ बच्चे RRB clerk mains में 50 में से 50 नंबर भी लेकर आए हुए हैं, कहोगे तो मैं आपको दिखा भी दूंगा। क्लर्क मेंस की बात कर रहा हूं, RRB clerk mains की, आईबीपीएस पीओ मेंस की नहीं। RRB PO mains में भी बच्चे काफी हद तक अच्छा स्कोर कर आते हैं, तो इतनी टफ नहीं आती। अभी मैं आपको पूरा पेपर भी दिखाऊंगा क्या आया था लास्ट टाइम RRB PO mains का पेपर, देखकर अभी आपको कॉन्फिडेंस आएगा। तो मेरा ये कहना है, ये तीन एक तरफ, ये दो एक तरफ। रीजन 100 मार्क्स के हैं ये दोनों और 100 मार्क्स के तीनों। ये आप बहुत जल्दी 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 पढ़ लोगे, कोशिश कीजिएगा, क्योंकि ये तो आपको सिर्फ ओरली पढ़ने हैं, इसके आंसर देखते ही आपको मिलेंगे, अगर आते होंगे तो होगा वरना नहीं। इसके आंसर देखते ही आपको मिलेंगे, आता होगा तो होगा वरना नहीं। और इंग्लिश हिंदी में से फिर भी टाइम लगेगा, इन दोनों के कंपैरिजन में यहां टाइम लगेगा, ठीक है। अगर यहां पर आप समय दे रहे हो अप्रॉक्स 25 मिनट, इन दोनों का मिलाकर जो जनरली समय रखते हैं वो 25 मिनट के आसपास रखते हैं, 25 26।
अभी आप खुद देख लीजिएगा आप किस में कम समय, वो आपको पहले मॉक पेपर इसलिए देते हो कि आप चेक कर पाओ। और इंग्लिश या हिंदी जो भी आप कर रहे हैं वहां आप दे सकते हो 22 से 24 मिनट, मतलब इन तीनों को मिलाकर 50 मिनट अप्रॉक्स। 100 क्वेश्चन है, 50 मिनट में आपको सॉल्व करने हैं, सारे नहीं करने होते, जितने मैक्सिमम से मैक्सिमम आप कर पाए। वहां आपके पास 70 मिनट बच गई और 100 नंबर के पेपर बच रहा है। जो आपको ज्यादा आता उसमें ज्यादा समय दें, जो आपको कम आता उसमें कम समय दें। जैसे भी आप कंफर्टेबल हो, अगर आप दोनों में एवरेज है दोनों में बराबर समय दें। आपके पास with in the time switch करने का अधिकार है, आप उस तरीके का बिल्कुल इस्तेमाल करें, लेकिन पहले से ही तैयारी करके जाएं कि मुझे पहले क्या करना है बाद में क्या करना है, जिससे कि एग्जाम में प्रॉब्लम ना हो दोस्तों। तो एग्जाम आपको दे रहा है हार्ड हिटिंग करने का मौका, जाइए स्विच कीजिए तो आप उसका फायदा उठाइए। हाँ, लास्ट टाइम की कट ऑफ 100 से 110 के आसपास थी, हर बार कट ऑफ इसके आसपास ही आती है। और कोशिश करें इधर से इधर आपका जो मॉक में मार्क्स बन रहे हो 110 के आसपास बन रहे हो RRB PO में। आरआरबी क्लर्क थोड़ा और ऊपर जाएगा, 110 के आसपास अगर मॉक में आप आ रहे हैं तो आप अच्छे चांसेस हैं आपके सिलेक्ट होने के। ठीक है दोस्तों, सही है। और ये आपका जो मेहनत है वो आपका आरआरबी क्लर्क में भी नजर आएगा, क्योंकि पहले तो पीओ है और फिर आपका आईबीपीएस क्लर्क में भी इसका बेनिफिट आपको डेफिनेटली मिलने वाला है। क्या आया था लास्ट टाइम RRB PO का पेपर, एक बार उसकी बात कर लेते हैं। RRB PO में 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो पहले 2022 का पूरा पैटर्न देख लो, पूरा पैटर्न दिखा रहा हूं। मैंने 45 आवर मेंस की क्लास ली, 45 घंटे mains free of cost YouTube पर। Unacademy स्पेशल पर तीन तीन घंटे के मेरे पूरे पूरे पेपर पड़े हुए हैं, तीन तीन घंटे के, मतलब लगातार 3 घंटे मैंने आपको पढ़ाया है। 2021 में पूरे साल भर मेंस पढ़ाया है, 2022 में बहुत सारा मेंस पढ़ाया है, और अब 2023 में भी आपको छोड़ने वाले बिल्कुल नहीं है। पहले आपको बताता हूं एग्जाम में क्या था, आपको देखकर बढ़िया लगेगा। देखो पोस्ट जो आप देखते हो 7 पोस्ट, साथ में फ्रूट 5 क्वेश्चन पूछे गए थे, 7 डे प्लस सिटी 5 क्वेश्चन पूछे गए थे, 10 मेंबर डबल रो 5 नीचे 5 ऊपर, फ्रूट्स के साथ 5 क्वेश्चन पूछे गए थे। सिलॉग्स में 3 क्वेश्चन पूछे गए थे, कुछ फॉलो वाले कुछ डज नॉट फॉलो वाले। इनइक्वालिटी डायरेक्ट पूछी गई थी 3 क्वेश्चन, डायरेक्शन में 2 पर्सन थे, दोनों अलग अलग मूव कर रहे थे। ब्लड रिलेशन में भी 3 क्वेश्चन थे। मशीन इनपुट में 5 क्वेश्चन पूछे गए थे, 5 नंबर दे रखे थे, 5 वर्ड दे रखे थे, डबल साइड मूवमेंट चल रही थी। लॉजिकल रीजनिंग से 6 क्वेश्चन थे आपके, 6 से 7। अब सरप्राइज एलिमेंट भी रखता है मेंस आपका, मेरी खैर आवाज कम आ रही है इस समय। सरप्राइज एलिमेंट क्या रखता है, यहां पर आप देखो फ्लोर का एक क्वेश्चन था, बस एक फ्लोर वाली पजल दे रखी थी, थी छोटी पर एक ही क्वेश्चन उस पर दे रखा था। सेम 10 नंबर दे रखे थे, 5 को असेंडिंग में लगाना था, 5 को डिसेंडिंग में, राइट साइड से थर्ड, लेफ्ट साइड से सेकंड वाले का डिवाइड करके आंसर पूछा गया था। मतलब ये भी एक नंबर का, ये भी एक नंबर का। तो 40 क्वेश्चन ये पूछे गए थे जो 50 नंबर के थे। पेपर देखकर आपको लग रहा होगा यार अभी तो RRB PO में भी तो ऐसे ही देकर आया था मैं कि 7 post fruit 7 day city.
तो लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग लेंथ इनकी थोड़ी सी बड़ी थी, लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा टफ थे, मतलब वो मेंस लेवल वाला आईबीपीएस पीओ के आसपास भी नहीं थे। तो आरआरबी क्लर्क, RRB PO के मेंस के पेपर थोड़े से हल्के आएंगे, डरना नहीं है, लगातार जम के मेहनत करते हैं दोस्तों, जम के, ठीक है दोस्तों। और ये पेपर, अब सर इसकी तैयारी कैसे कराओगे आरआरबी क्लर्क मेंस की, RRB PO mains की? हम तो इंतजार कर रहे हैं कब आप मेंस पढ़ाएंगे। कितने लोग ऐसे हैं जो वेट कर रहे हैं कि पुनीत सर कब से मेंस स्टार्ट करेंगे? तो पूरी team AVP मेंस स्टार्ट करेगी, आप चिंता मत करो, ठीक है। कब से, आइए देख लेते हैं। ये सेगमेंट मैंने आपको बता दिया। 16 जून से रीजनिंग स्टार्ट हो रही है सुबह 9 बजे bankers way यूट्यूब चैनल पर दोस्तों। 16 जून यानी कि परसों से ही स्टार्ट हो रही है bankers way पे सुबह 9 बजे मेंस की reasoning. RRB PO mains, RRB clerk mains, IBPS clerk mains, आप इनकी तैयारी करना चाहते हैं तो जुड़िएगा सुबह 9 बजे मेरे साथ। सर अगर मेरी तैयारी आईबीपीएस में, मतलब अगर मैं मेंस की तैयारी नहीं कर रहा और मैं क्लर्क की तैयारी कर रहा हूं तो मैं क्या करूं? अगर आप क्लर्क की तैयारी करना चाह रहे हैं तो डेली शाम को 5 बजे मिलेंगे। कब से? हम मिलेंगे 16 तारीख से ही शाम को 5 बजे। आईबीपीएस क्लर्क में धमाल मचाएंगे, जैसे कि हमने आरआरबी क्लर्क प्री और आरआरबी पीओ प्री में ही मचाया था। दोस्तों आप भी जानते होंगे थोड़े दिन पहले मेरी तबीयत खराब थी, हार्ट में थोड़ी सी इशू आया था, अब पता नहीं मैं तो नाम भी भूल गया, तब मैंने बताया भी था कि वो बड़ा हुआ निकला था, 3 का 13 था रिस्क फैक्टर। ईश्वर की कृपा से और आप लोगों की दुआओं से और मतलब जितने भी मेरे अच्छे काम हो गए उनकी अच्छाइयों की वजह से रिपोर्ट्स मेरी अच्छी आई हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इतना केयर करने का, इतनी चिंता करने का। और रिपोर्ट्स में मैं बताता हूँ, वो वाली एक तो ख़राब आई थी, वो तो अलग ही है, थोड़ा सा शुगर भी बढ़ा हुआ था, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा कोलेस्ट्रॉल, खैर मैं इतना कोलेस्ट्रॉल तो नहीं बढ़ा हुआ था वरना तो इशू हो जाता फिर तो। तो H R C R P पता नहीं ऐसे करके वो बढ़ा हुआ था, तो थोड़ी सी स्वेलिंग बताइए, हार्ट मतलब यहाँ इधर उधर थोड़ा सा। तो मेरा जो इको हुआ था, स्ट्रेस इको, वो भी सही आया था। और जो 24 घंटे उन्होंने लगा रखा था, जो मैंने होल्डर टांग रखा था ना, ई एल आर शायद होल्डर था, उसके भी रिपोर्ट सही आई थी। 3 महीने की मैं मेडिसिन के दिए हैं उन्होंने, मेडिसिन लेनी है 3 महीने तक, फिर जाके वापस चेकअप वगैरह कराने हैं। तो मेरा आपसे यही कहना है कि मैं आपके लिए लगा हुआ हूँ, जितना मेरे अंदर क्षमता है, जितने अंदर, जितना मेरे अंदर एफर्ट लगा सकता हूँ मैं पूरे लगाऊंगा, चिंता मत कीजिएगा। पूरी team AVP आपके लिए एफर्ट लगा रही है, मैं भी लगा रहा हूँ, सब लोग लगा रहे हैं, आप भी एफर्ट लगाइए और चिंता बिल्कुल मत कीजिए। हम लोग 16 जून से यहाँ आपके लिए क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। 16 जून को सुबह 9 बजे मेरी क्लास होगी।
उसके बाद ऐसे ही मैथ्स की क्लास भी होगी, जीए भी होगी, इंग्लिश भी होगी, सारी क्लास आपके लिए कवर करेंगे। और हाँ, एक सरप्राइज जो आपके लिए रखा है कल 15 अगस्त सुबह 11 बजे, उसके लिए जुड़ना मत भूलिएगा। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Love you all, take care. अगर अच्छा लगा हो ये वीडियो, क्योंकि मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ रात के एक बज के तीस मिनट बंद हो गए हैं, ठीक है, तो ज़रूर प्यारा सा कमेंट करके जाइएगा, सर आपने जो वीडियो किया बहुत अच्छा लगा, उसने हमारी आंखें खोली। और अब आंखें खोलने का काम तो वापस करेंगे। अगर आप प्री की तैयारी कर रहे हो तो शाम को 5 बजे फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर, मेंस की तैयारी कर रहे हो तो सुबह 9 बजे यूट्यूब पर reasoning. All the best, till bye bye, take care, thank you. Comment कीजिएगा, मैं ज़रूर कोशिश करूंगा आपका रिप्लाई करने का। Thank you.